हेलो फ्रेंज आज की डेट है 20 अप्रिल 2024 स्वागत है आपका आज के करेंट अफे डिसकसन में चलिए डिसकसन स्टार्ट करते हैं पहला मारा अर्टिकल है माउश्ड से संब्धित देखो टॉप न्युज का आर्टिकल है ऐसे है न आपके इंटरिनल सेक्यृटी से समधि जोוס बी मुद्ध आ उसको एक बार लो और खतम दो ऐसे है इसको देह रहोगे यह मेंस में किल आ सकता है स्पखेंगे स्वक्पषेस कि नोर्स इस wanna के सिमस्या है मैंव moral मैं किसमी में किया क्नों फाटब्लम थी तो यह सारे मुध्या ऐक बार ऐक के खतम कर लो एक भार खतब हो जाएंगा तो बार बार इंको देशने कि की आव़ सकता है नहीं तो इनको यासी है कि दो रोज वो काम करना बंद कर देता है आपका जो body है न वो कैसी काम करेगा body में होता है nervous system तंतरी का तंतर होता है यह क्या होता है यह information बेजता बोरी body में अगर आप किसी को वस्तु को touch करोगे अगर वस्तु गरम है तो वो आपकी mind को सूचना बेज़ेगा दिमाग को सूचना बेज़ेगा कि हमेंने किसी गरम वस्तु को छुआ है दिमाग react करेगा और तुरूंद आप इस हाथ को हटा दोगे किस के तुरू काम कर रहे हो यह nervous system के तुरू काम कर रहे हो इस बिमारी में क्या होता है यह आपकी जो यह बिमारी होती तो वो act कर नहीं पाता है वो कोई काम नहीं कर पाता है इस परकार का गतिवेदी होती है इस बिमारी Parkinson's में तो यह वैक्ति के जो nerve system होता है वो काम नहीं करता है यह कम काम करता है इससे क्या होता है सरी के जो उसको निन्द्र करने की सक्थी होती सरीष को निनित्रित कर सकता है सरीष को काम कर export α वो सकती खतम हो जाती जो सरीष काम ні कर पाता है। जोगी ऐसी गतिवीद्य आजाती जो सरीष पे शंतुलन नहीं बना लगता यह उमर बढ़ने के साथ साथ होता है बड़ अभी क्या देखने को मिल रहा है अभी यह जो यूवा होतने यूथ 18 से उपर साल लिए लो उनमें भी यह देखने को मिल रही है पहले तो यह जो वर्द अवस्तती उसमें देखने को मिलती थी बड़ अभी ऐसे अद्यन में पाय अधी के इस ऐसा भी अध्यांस में सामने आया है अब इसके कारण क्या है यह मारी कैसे होती है क्या होता है यह आपका माइंड है ठीक है मतलब मालो यह माइंड है ठीक यहां पर देख लो यहां फोटो दी रखी अब माइंड में यहां पर होता है नर्व सिस्टम तंत्री का से च談तिके नर्व सेल्स होती है अब इन्स से नर्व सेल्स क्या करती है यह इनफोर्मेशन बेज़ने का का मक 영त, सरीर में इनफोर्मेशन बेजती है और गृखाना वो दिमाग तक लागती है, बट इसमें किसी वज़े से बाद आगी, यह काम करना बंद कर दी, तो अब दिमाग तक कोई information नहीं आईगी, तो दिमाग तक information नहीं आईगी, तो दिमाग काम नहीं करेगा, दिमाग काम नहीं करेगा, पूरा सरीर काम नहीं करेगा, यह पूरा ज दीरे हो जाती है कम बंद हो जाती है इसी कहा जाता हैasan डीगरा कहा जाता है लब corrections और जहाता है कि अब यह k aparece यह इस प्रस्थिते में या तो आपकी जो नर्सिस्श चैल से ना मतब किसी फिय पर feeds वो यह तो खतम हो या खराब हो जाती या तो पहले खतम हो गई या खराब हो गई या फिर जो डोपामाइन होता है डोपामाइन एक हर्मोन है एक रसायन है डोपामाइन कब रिलीज होता है जब आपको ऐसी आकरसक चीज देखते हो या बाहर की कोई पी चीज देखते हो तब यह रिलीज होता ह यह रिलीज होता है आपके शरीर को information देता है शरीर उसी साब से act करता है एक जो से काम करता है activity तुरंद action लेता है बड़ यह डोपामेन यह रिलीज होना बंद होता है यह काम करना बंद होता है अब डोपामेन रिलीज नहीं होगा तो आप तुरंद action ले नहीं पाऊगे शरी समनमें बनाने का काम करते हैं अब यह देखो यह तोट गई यह से काम करना बंद इंजल ओगे अब यहाँ पी इन्फॉरमिचन आगे नहीं आगी इन्फॉरमिचन आगे न्गी नहीं आगी तो पूरा system है कामनी करेगा moment slow हो जाएगी और action लेल ही नहीं पाँ थे सिस्टम कैसे काम करता है वह आपको पता यह यह आपने लोकल बुक में पढ़ा हुआ जो भी आप स्टेड में पढ़ते थे, NCRTs वगरा तब आपको पता ही होगा, Parkinson's के इसके लक्षन क्या है, क्या क्या क्रेक्टरिस्टीर है, कामपने लगते हैं, कठोर, सरीर के जो अंग होते हैं, बाकी strict काफी कठोर होते हैं वर्द लोगों में आपने देखा होगा इनके सरीरत काफी कठोर हो जाते हैं साथ ही साथ में क्या होता है आप खा रहे हो कोई चीज तो चबाने में दिक्कत आ रही है बोलने में दिक्कत आ रही है मुत्र मतलब जो भी करने में टॉलेट करने में कटारी है और इसकीन समझी डिसीज देखने को मिले तो बहुत सारी समस्या देखने को मिलती है साथ ही साथ में वर्तमार में इसके लिए कोई उपचार नहीं है इसके ठीक करने के लिए कोई टेस्ट नहीं है कोई दवाई वगर है नहीं तो यह बहुत ही ब्यानिक बिमारी हो जाती है क्योंकि इने के लिए कोई उप्चार नहीं है तो यह हमने देख लाइए पार्केशन से डीजीज के बारे में दूसरा यह है एक एक इकनोमी का पेज था उसमें दे हिंदू के एकनोमिक पेज से आर्टिकल आर्टिकल बात करता है इंडिया में है न एफ यह इक है जिसकी डीम एक बिलियुद को से अधी को एसी स्टर्ट आप कंपनी को उने कोंपनी के स्टर्ट आप का जाथ श्रिया गया तो इनकी संध्वया बढ़ने वाली एसा बात करता है new data log के बारे में जो data protection है उसे समझेद अभी European Union के दोबरा एक log लाया गया उसी की तरज पर बारत में भी law लाया गया तो उसके बारे में बात की इसमें fundamental right की भी बात हुई तो ये editorial काफी important है ये आपको telegram में मिल जाएगा इसको जरूर देख ले ना काफी अच्छ reason है उसके बारे में बात करता है कि Arctic reason में क्या changes देखने को मिल रहा है ये prelim के लिए काम का है और men's के लिए काम का है वहाँ पर क्या प्रस्टितिया आया Arctic council के बारे में बात की गई है तो ये भी most of इसमें focus किये गए वो UPSC के आपके men's में क्यूशन बन सकता है तो ये आपको discussion में मिल जाएगा या फिर इसमें कोई बड़ा आर्टिकल है तो इसमें हम discuss भी कर लेंगे उसके बाद में नेक्स्ट जो है ये science and take से समझ जीते है ये है पार्किसंस डिजीज के बारे में already हम देख चुके तंत्री का तंतर से समझ जो बिमारी पार्किसंस सरीर काम करना बं इसमें आपको क्या दरनक ना आपको इतना ही पता होना चाहिए प्लेस एन न्यूज में ये क्यूसन पूछा जा सकता है कि दगास्तन रीजन कहां पर है ये है रस्या ये रस्या रस्या का एक रीजन है कहां पर है वेस्ट रस्या साउट वेस्ट रस्या में एक रीजन है दिश्टन के बारे मुझे का ज़्यादा देखने के आपको आप सकता नहीं बस कहा का रिजन इतना पता होना चीख, next जो है यह चीज है ना, इनका नाम आपको पता होना चीख, किनका नाम, पाइलड गोपी ठोटापूरा के बारे में तो यह पस्ट इन एक्रम बन सकते हैं यू पर्सण इन्समान पर पेज़ को で है पाइलोट गोफी थोटा पूरा यह सब् ें अभी इन मिशन बेजा जा रहा है बलू ओरीजन न ने उनके द्वारा टोटा कूरा को is पेस में टूरिजल्म होता है उनको इस टोरीस्म बेजने cog काम करता ये mission तो NS 25 mission है किसके आप mission है ये blue origin का mission है इनके द्वारा पाइलेट गोपी ठोटा-kूरा को इस पेस में बेजा जाएगा इसकी सात में गोपी नात के सात में 5 और सदस्य को बढ़ा जाएगा निकि टोटल छे लोगो को اسपेस में बेजा जा रहा है ये गोपी ठोटा-kूरा जी दूसरे बहती बनगे इन से पहले राकेशरमा जी जो कि इस्पेस में जाने वाले पहले भारतिय थे राके सर्मा के बाद में गोपी थोटा कुरा है वो दूसरे भारतिय बनेगी जिनको इस्पेस में बेजा जा रहा है तो इनके बारे में आपको इतना ही पता होना चाहिए इस्पेस में बेजे जाने वाले दूसरे वेक्ति नाम क्य नाम याद रखने की आप सकता नहीं है, आपको गोपी थोटा गुरा का नाम याद होना चाहिए, नेस्ट आर्टिकल, इंडियन मेटरलोजिकल जो डिपाइटमेंट है, उन्होंने एक भविस्य वाने की उससे समझ देते, इन्होंने क्या भविस्य वाने की है, इन्होंने प्रवान सुन के दोरान यहां पर बारिस ज्यादा होगी, ऐसी बविस्य वाने की है, यह पूरा मेट दे रखा है, पहले हम बात कर लेते हैं, इन्होंने बविस्य वाने क्या का है, यह को काफी डिटेल में छोटे चोटे वर्ड दे रखे, इनके बारे में इतने परसंड ब लान निनो, ठीक है, इसके बारे मोस्टोफ लोगों को पता ही होगा, जोगराफ में आपने पढ़ा होगा अल निनो, लान निनो के बारे में, अल निनो क्या होता है, ठीक है, यह है, साउथ अमेरिका, ठीक है, एक देस है पेरू, ठीक है, पेरू चिल्ली बगरा है, यहां आपर एक current वहती है, Generally, यह current हो ती है, यहोटी cold current होती है, यहां का temperature को इस current का cold होता हुँआ थन्ड़ी धारा है, अब यह withholdी धारा नॉर्मल समय में होती है, बड़ कभी कभी क्या होता है तीन से चार साला में ये जो थंडी दार है न ये गरम धारा बनजातीnam यानि कि इसका temperature warm हो जाता है तो ये थंडी दारा warm धारा में यानि कोल्ड करेंट warm current में परिवर्थित हो जाती अब यह warm current बनेगी, तो इसका temperature warm होगा, अब इसका temperature warm होगा, तो यह पूरा region है, इसका temperature भी क्या हो जाएगा, warm हो जाएगा, अब इसका temperature गरम होगा, तो क्या होगा, simple सी, यहाँ पर low pressure बनेगा, क्योंकि जहाँ पर तापमान गरम होता है, temperature high होता है, ठीक है, temperature high होता है, उसका अमरीका का रीजन है यह पेर हुए यहां पर यह करंट है लोग प्रेसर बन गया है क्योंकि यह वाम करंट बन चुकी है ठीक है यह वाम करंट बन चुकी यहां टेंपरचर लोग चुक है बारिस यहां हो रही है तो यहां पर भारत है यहां पर मानलो ऑस्टेलिया है ठीक है य तो यहां पर बारिष नहीं होगी, इस रीजन में बारिष नहीं होगी, यहां पर बारिष ज्यादा होगी, क्योंकि टेंपरेचर इसका वाम है, अब बात कर लेते हैं, इसका उल्टा, सामानिती कैसे देखी थी, अमने कोल्ड देखी थी, बट कभी कबार क्या होता है, इस पर प्रस्ते थी होती है, नॉर्मल में कोल्ड थी, कभी कभार तीन से जार सालों में गरम हो जाती, और कभी कभार तीन से जार सालों में ये ज़्यादा ठंडी हो जाती, जो नॉर्मल ठंडी होती है, उसे भी ज्यादा ठंडी हो जाती, अभी ज्यादा ठंडी होगी, तो यहाँ पर temperature कितना होगा, temperature कम होगा, pressure होगा, वो high pressure होगा, high pressure होगा, तो यहां सी यह जो wind होगी, जो भी wind है, current है, दूसरी हो जाएगी, तो यहां पर बारिस होगी, बारिस का होगी, भारत है, और यहां पर ज्यादा बारिस होगी, तो high pressure जब यहां बनेगा, भारत में बारिस होगी यहां पर फिसिंग अच्छी होगी यहां नहें पर मत्सेपालना वह अच्छा होगा ला-nanino की दोल् univers यह प्रस्टेते होगती अल्ली नहां क्या होताई ही यहां बारिस कमोती है ठीक है है यहां बारिस अल्ण की बात करें वारिस जाद में अकर अमरिका लानिनों में फिस्सिंग ज़्याद होती बारिस कम होती है, भारत में ऐसे समझ लू अते हैं बारिस में शब्सकान हो थिए जव्यादी प्रकेश शब्सकान में जऺ आधे हुखे डाइपॉलर अब इसमें क्या होता है एक है यह है वेस्टन इंडियन ओसे यह इस्टन इंडियन ओसे अब इसमें क्या होता है इस्टन इंडियन ओसे यहां कर तापमान क्या हो जाता है यहां और इसके टांप्रेचर में अंतरा आजाता है मतलब हिंदमास अगर के पूर्वी और पस्टिवी तो नहों के सत्य के ताप मान में अंतर आ जाता है इनवा सागर में अगर थंड से भी अधिक ताप मान है मतलब यहां पर थंडा अधिक है तो अपने यहां पर भारत बाइस जादा होगी अगर इंडियन और उस यह डाइपोलर यह पोजिटीव है यह मतलब है या टापमन धंडा है झीड के साइड में ध्रमट सामी जाद होगी Jest के साइड में ध्रम्जिक a यह की धिन ही आज़ाने किए भावी ऑनी अने वाला ज्रम लिए पौजई निन हो है ऩी अने हुब सकती है दूसरी इनों ने जो आयोड है वह सकारत में पोजिटीव है इसलिए बारत में अबारिस आने की समभावना ज़्यादा है अब कहा का बारिस आएगी कितनी आएगी यह पॉइंट आपको याद रखने के आप सकता है यह बहुत बेसिक पॉइंट हो गया पर बाव क्या पड़ेगा नॉर्थ इस्टन वेसियन में जो कुछ रीजन है इनको छोड़के मतब वेस्ट में राजिस्तान वाला भाग है यहां पर बारिष कम होगी इस्टन रीजन है इस्टन वाँ भारिष कम होगी बाकी रेस्ट बारत में बहुत ज्यादा बारिष हो सकती यह कहना है इंडियन मेट्र लोगिकल डिपार्डमेंट के बारे में तो यह मारा पूरा आरिकल इससे समझे था चलते हैं हमारे नेक्स आर्रीकल की और नेक्स जो आर्टीकल है वह इ इरान की धवरा इस जिया जाज को कैप्चर कर लिया, हाई जेक कर लिया, अब इस में तिन, 17 इंडियन भी थे, बाद में इंडियन gWhenめて का, इनको फॉन गया इरान गए conduc to abbiamo के हमारी मेंबर को क्यों अपने किया है, तो अब इरान कहा है इरान है नजिदिक देश कौन सा साई इता हूना है चीज के बारे में ठीक है जी नेचnın Table यह वह मदेख चुक्क ए है पूस्के बात कैदा आसमकी रिवर के बारे उसके बात도 क्या रीवर का नाम कि यह है river का नाम है जिया धल river जिया धल river सबसे पहले इसका origin कहां से ओता है इसका origin होता है अरुंचल प्रदेश से अरुनचल प्रदेश से जो हिमालेन रीज़न है वहाँ से इसका origin होता है आगी बहती हुई ये ब्रहँपूत्र river में मिल जाती है ठीकिप अलगले नाम jetzt जाने जाती है, इसे कमोटिया भी कहा जाता है, संपारा रिवर भी कहा जाता है, अलग रिवर में बहती है, बाज में सेलालों के पास में प्रहंपुत्र में मिल जाती है, यह बहुत जादा वहाँ पर साथ में जो गाद है, यह सारा लेके जाती है, जो आसपास का रिजन है, वहाँ जमा जाती है और इसके तल है वो भर गई है इस्तती इसकी चेंज हो गई है पहले कहीं और बैती थी अलग जगा बैठने लगी अलग पैटन अपनाती है बिकॉज कि इसमें गाज बगरा बहुत जादा साथ में आती है बाड के दो रहा है तो यह जी अदल रिवर के ब जो भी मरे जीवों को खाती है अगर इनके साथ में डेंजर केमिकल वगर नहीं है तो इनकी जो इस्तोती उसमें सुद्धा लाए सकता है इनकी संक्या में जो गिरावट हो रही है उसमें कमी की जा सकती है तो इस रिपोर्ट में थोड़ा बहुत पॉइंट थी हमारे लिए पॉइंट हो जाती है तो वैसे बात करें वलत्या की किक है यह देखे जाते हैं परकंती क्रूब से महतपूनकारी करते हैं और इन activists के पता यह कि यह जी है न जो मरे वह पसू होते मतल toen थीक करने के लिए एक दवाई दि जाती है कुंसी दवाई होती है दवाई का नाम है डाइकरोफorno oni दवाईяд अगर पसो मर जाता है उसके बाज में यह दवाई उसके पेट में रह जाती है फिर जब वुलच़र इनको खाते हैं तो उनका भी धिहान हो जाता है यह खत्रा है बाज में य यूज़ी इनदीया हुना ची। इंडिया स्ब्सक्राइए हुझ गवर वेलचरे कि रॉड़ यूटिक्ल लिंदीया, फिर नचनीी इन के वाहते हुना चैनINS, इन्डीया, वहरे न्रचर। चार है, वो critically endangered है, एक जो Egyptian वाली endangered है, बाकी जो list concern और near threatened है, तो इनके बार माइडिया हो नहीं, इनके बार माइडिया जरूर होना चाहिए, यह कौन सी category माई, IUCN कि यह जरूर क्यूसन आना, इस पर क्यूसन आएगा, और आपको पता भी नहीं चलेगा, तो इस पर definitely क्यूसन बन सकता है, इसके बार में पता होना चाहिए, यूपी असी ओल्री क्यूसन पूछ चुका है, यह वल्चर के बार में, कि इनकी मौत हो जाती ही, क्यूं होती ही, चार रीजन दे रखे, पहले यह देखो, यह तो यह तो answer हो नहीं सकता है, फिर भोजन जो मिलता है, उसमें कम फिनेकल यूज की जाती है, इसके काणिन की मृत्य हो जाती है, तो ऐसे क्यूसन बनते है, इसके बार में थोड़ा ध्यान रोना चाहिए, फिर नेक्स्ट जो आर्टीकल है, वो उप्रेशन मेगदूत के बार में, सियाचन ग्लेसियर को वापिस लिए इस से समझी था, तो स उसके बाद में, अगर किसी को काण्ट करें, तो ये सेकेंड नमर प्याज है, सबसे बड़ा ग्लेसियर है, बूसरा सबसे बड़ा ग्लेसियर है, कारा करम कोल, कारा करम पास, और कारा करम रेंज के पास में पढ़ता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर पाकिस्तानी, ज चАहिन ना कब्जा कर लेता तो भारत की यहाँ पर जो लोकेसन न वो खत्रेम आ जाती लद्दाक पर भारत का खत्रा कंट्रूल छूड़ सकता था पूरा कस्मिर भारत के आथ में जा सकता था ऐसी प्रस्तेती बन गई थी अब पाकिस्तानी एक ओप्रेस्टन चला था पाकिस काफी उचा पॉइंट है तो यहां से निग्रा नहीं रखना इजी हो जाता है तो इसको लेने के लिए बारत ना ओप्रेशन मेगदू चलाया इसका उद्देश यह था बारत को वापिस पॉइंट लेना है तो यह काफी उचा ही पर लड़ा गया है युद्ध बारत का वल्ड से तब के तब से बात हो रही है तो यह हमारे लिए काफी ज्यादा महत्मुन था यह पल कि हमने यह नहीं चुड़ा था तेरह आप्र उन्ने सो चौरा सी को सुबह दुनिया के दिन यह युद्ध चलाया गया था और ऑप्रेशन के माध्यम से हमने वापिस लिया था पांस स सिया चिन गलेशियर और वहां पर इस्तितफ है हमने देखी लिया और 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 करम पॉस के बीच में इस्तित ए सबसे उची चोटियूं पर एक यह यहां पर सिलाटर कांगडी की आदी भी सामील है ठीक है नुब्रा रीवर है उसका ओरिजन भी यहीं से होता है लदाक जो है इसे इसका मतलब होता है गुलाब का इस्तान जहां पर गुलाब खिलते हैं व्यासे इस तमको सियाचीन कहा जाता है वो दीनिया के सबसे उंचा युदध शेक्टर है और सुन रहाँ पर बात करें यहां पर हिली पेड़ भी बना गए वहां पर बनाए गया था तो काफी मेट नई ता थैंक यू तैंक यू तैंक यू तैंक यू वेरी बच्ट वर दिसक्षान